आज मैं बच्चों के लिए बहुत ही जटपट बनने वाला बर्गर की रेस्पी लेके आई हूँ तो चलो शुरू कर लेते हैं इस रेस्पी को कैसे बना इस रेस्पी को बनाने के लिए हमने एक बड़ा चम्माच ओल हमने यहां पर एक बड़े प्याज को रफली चॉपड कर प्लाया है अब इसको इसमें चला लें हमने फोड़ी सी मिली जूली सब्सक्ति चैप्स्कम प्लियों ओर पर तोड़ा जाएं इसको मैं डूर्बढ़ी कर लिया हम इसमें मिला दें यह तोड़ा से नमक डाला और काली मीज़ का पाउड़र डाला है थोड़ा समें रैड चि डालेंगे बच्चों का फैबरेट में नीज में नीज को भी हम इसमें अच्छी तरह से मिला लेंगे हमने यहां पी लिया है बर्गर वाले छोट छोट बनाती ना हमने वह वाला लिया है आप बस जो भी आप लेवाल हो आप वो ले सकते तो यह पहले से कटे हुए थी तो हम एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं हमने पर कटा हुए बन लिया था नो उसकी एक साइट पर हम यहां पर लगा देंगे पीजा सॉस यहां पर आप मैयनीज के साथ ट्रमाटो कैचप भी मिला के लगा सकते हैं हमने थोड़ा सा मौजरीला चीज ग्रेट करके डाल दिया है अ हम आप के पास जो भी चीज ऐवलेबल हो बहुपयार के जड़ा और दोनों हमने यहांपर और तो अच्छे से लगास कै अuit हूं से मेरे बेज साब कर लेंती तो हम आपfi्टी लगा सकते हैं थोग मेरे बाधि गरम लवाप्टर हमीज और बटर अच्छे से मैं कि एटिंगे और अच्छे से रखने के बाद हम लो फ्लैम पे इसे एक लिट से कबर करके दो से तीन में चीज मेल्ट होने तक कुक कर लेंगे तो लीजिए यह हमारे बर्गर बनके रैडी हो गई है और इनको बनाने में बहुत जादा टाइम भी नहीं लगा है और इसके उपर हम थोड़ा सा चीज जो ग्रेट करा हुआ रखा था न वो और डाल गये तो जिससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा तो आप भी अपने घर में इससे ट्राइ करें आपके घर में बच्छों को तो बहुती पसंद आने वाले हैं तो इनको हम सर्व कर ले रहे हैं एक प्लेट में अगर आप भी अपने घर में ट्राइ करें ट्राइ करने के बाद रैस्पी पसंद आ रही है तो मेरी चैनल को लाइक कर दीजिए पहली बार एक तो सब्सक्राइब कर लाएं मिलते हैं तरह नई वीडियो में नई रैसिपी क थेंक्स पर वाचिंग टेक केर एंड बाबाए